गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हैं दोस्तों आप सब? दोस्तों, मेल और फीमेल में, लड़के में लड़की में, आदमी में औरत में, वैसे तो देखिए सब जानते हैं कि प्रेम का रिश्ता होता है, सौहार्द का रिश्ता होता है, और एक वो रिश्ता होता है कि एक दूसरे की भावनाओं की कदर करते हैं। कोई भी एक दूसरे को कष्ट नहीं देना चाहता, और अगर कष्ट देता भी है तो बार बार पश्चाताप करता है उसका। प्रेम है इसलिए। मगर ऐसे भी बहुत सारे केस देखे गए हैं जहाँ पे लड़का लड़की हो, आदमी औरत हो, एक दूसरे से पीछा छुड़ाना चाहते हैं। एक तो ये ऐसे केस, और दूसरे ऐसे केस कि जहाँ पे मिसमैच होते हैं, लड़का लड़की के पीछे पड़ गया या लड़की लड़के के पीछे पड़ गई, तब एक समस्या हो जाती है कि कैसे डिपार्ट किया जाए दोनों को। देखिए, मैं कभी भी इस पक्ष में नहीं हूँ कि किसी से अलगाव करवाऊँ, मैं तो मिलाने के पक्ष में हूँ। मगर कभी once in a blue moon, कोई सौ दो सौ हज़ार में कोई ऐसे केस भी आ जाते हैं जहाँ पे प्रॉब्लमेटिक हो जाते हैं लड़का लड़की के लिए, लड़की लड़के के लिए, एक दूसरे के लिए कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ प्रॉब्लमेटिक। ऐसे में क्या करें? अनर्थ कर नहीं सकते, लिटिगेशन इन्वॉल्वमेंट होते हैं, और लिटिगेशन इन्वॉल्वमेंट भी एक दो महीने के नहीं, सालों के। फिर फिर उनमें और दुनिया भर के फाइनेंशियल इन्वॉल्वमेंट होने लगते हैं, शत्रुवत व्यवहार बढ़ने लगते हैं, पीछा छुड़ाना मुश्किल हो जाता है। ऐसे कई सारे केसेस आते हैं। देखिए, एक बहुत मैं सरल सा टोटका बता रहा हूँ, करने में कोई बुराई नहीं, मगर मैं बार बार कहता हूँ कि कोई भी टोटका, कोई भी उपाय कर रहे हैं तो अपने बुद्धि और विवेक का ज़रूर प्रयोग करें। वैसे तो कहीं डैमेज नहीं होता, इसमें गोपाल राजू की कहीं कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं, इस चीज़ को मान के चलिए। मैं बार बार चेताता हूँ, मैं कोई कोई मैं कोई एजेंट नहीं हूँ कि मैं किसी चीज़ को प्रमोट करूँ। अपना बुद्धि और विवेक अच्छा लगे तो करिए, नहीं अच्छा लगे तो मत कीजिए। हम किसी के अनर्थ के लिए नहीं कर रहे, हम सॉल्यूशन के लिए कर रहे हैं कि कोई एमिकेबल सॉल्यूशन निकले दोनों के बीच में, परस्पर दोनों के परिवारों के बीच में कोई ऐसा मध्य का सॉल्यूशन निकले जिसमें दोनों खुश हों, किसी को किसी भी स्टेज में कहीं भी कष्ट ना हो, किसी की आत्मा ना दुखे, ऐसे ऐसा कोई सॉल्यूशन। तो उसके लिए छोटा सा टोटका है, तीन दिन का प्रयोग है ये वाला मात्र। तीन दिन क्या करना है आपको, तीन व्रत ले लीजिए। जो भी कर रहा है, लड़के का पक्ष कर रहा है, लड़की वाला पक्ष कर रहा है, जो भी कोई कर रहा है और जो भी इन दोनों के निमित्त कर रहा है, वो तीन चीज़ों का व्रत। एक तो गौ सेवा का व्रत, तीन दिन गाय को अपने हाथ से सेवा करें, जैसे भी सेवा हो सकती है, जैसे भी पुचकार के, दुलार के, खिला के, पिला के। दूसरा, सुपात्र को दान दें तीनों दिनों। सुपात्र देख लें कौन है, या आप अपने बुद्धि से सोचिए कि सुपात्र कौन है। और तीसरा, अपने मन को, चित्त को शांत रखें, कहीं भी मन में एक पल को भी कलुषता ना आने दें, शत्रुवत व्यवहार न पनपने दें। बस ये तीन व्रत तीन दिन के लिए। इन तीनों दिन रात्रि काल में तवा जिसमें रोटी बनती है, उल्टा कर लीजिए तवे को और उसमें तीन छोटी छोटी रोटियां गुड़ डाल के बनाइए, विशेष रूप से गुड़ डाल के, है ना, मीठे आटे की रोटी बनाइए, छोटी बड़ी जैसी बने छोटी छोटी रोटी बना लीजिए। दो रोटी बनानी है, दोनों रोटियों पे लड़के का नाम और लड़की का नाम लिख लीजिए। अगर आदमी है तो आदमी का नाम, औरत का नाम, दूसरे में आदमी का नाम और औरत का नाम। और रात्रि काल में ही ये रोटी एक कुत्ते को और एक रोटी बिल्ली को किसी भी तरह खिला दीजिए। कुत्ता तो खा लेगा मीठी रोटी समझ के, बिल्ली नहीं खाएगी तो बिल्ली को दूध में भिगो के किसी भी तरीके से छोटी सी बना दीजिए, जैसे बच्चों की छोटी सी रोटी होती है ऐसी बना लीजिए, बिल्ली के पेट में पहुंचनी चाहिए। तीनों दिन ये क्रम आप करें, नंबर एक। नंबर दो, इन तीनों दिनों में किसी भी दिन दो कील ले लीजिए। कील ढाई इंच से छोटी नहीं हो, ढाई इंच से बड़ी हो, साफ सी कील हो, हेड वाली, नीचे पॉइंटेड हो। इन कीलों में कच्चे सूत लीजिए दो, एक सूत पीले रंग का और एक सूत सफ़ेद रंग का। लड़के की लंबाई का सफ़ेद सूत लीजिए और लड़की की लंबाई का पीले रंग का सूत लीजिए। इनको दोनों को आप कील में लपेट लीजिए। और अगर पीले रंग का सूत नहीं मिलता है तो वाइट सूत मिल जाते हैं कच्चे, जो प्लम्बर यूज़ करते हैं। इनको किसी भी पीले रंग से रंग लीजिए, हल्दी के रंग में रंग लीजिए। लपेटने के बाद में इन तीन दिनों में कभी भी किसी भी दिन कर सकते हैं। लड़के के घर में जो पीला धागा आपने लपेटा है वो वाली कील दबा दीजिए, और लड़की के घर में सफ़ेद धागा जो आपने लपेटा है ये वाली कील दबा दीजिए। और अगर मान लीजिए घर में कहीं जो भी नियरेस्ट पॉइंट हो घर का, विशेष रूप से वो वाला पार्ट जहाँ पे आना जाना हो दोनों का, उनके कांटेक्ट में आए ये वाली। और अगर ये पॉसिबल नहीं है, बहुत सारे ऐसे केसेस होते हैं कि पॉसिबल नहीं होता, तो फिर उनका ध्यान करके कहीं किसी वीराने में दबा दीजिए। दोनों विकल्प। और अगर कुत्तों में अगर आपको काला कुत्ता और बिल्लियों में काली बिल्ली अगर मिल जाती है तो प्रभाव और ज़्यादा प्रभावशाली हो जाएगा। ये तीन दिन प्रयोग करिए, देखिए मैं समझता हूँ कि बड़ा फेवरेबल रिजल्ट मिलेगा, कहीं किसी का बुरा नहीं हो। हमारी हमारी हर पल हर सांस में यही दुआ होती है, यही प्रार्थना होती है, यही प्रयास होता है, यही सबमिशन होता है सबके लिए कि कलुषता नहीं आए किसी भी पल मन में। इसीलिए तीन जो मैंने व्रत बताया आपको, विशेष रूप से उसमें कि चित्त शांत रहे, मन में कटुता कटुता नहीं आए एक पल के लिए भी। इसको करें दोस्तों। Thank you thank you thanks for hearing Gopal Raju.